AIMIM के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर asaduddinowaisi ने तेलंगाना में नीट परीक्षा में सफल हुए टॉप छात्रों को किया सम्मानित, पाँच छात्रों को दिया पच्चीस पच्चीस हजार रुपए का चेक। उत्तर प्रदेश में AIMIM के द्वारा कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन 2024 लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी मजबूती पर हुई चर्चा। औरंगाबाद के ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सांसद इम्तियाज जलील ने जनता दरबार लगाकर लोगों की सुनी समस्या। झारखंड के डुमरी विधानसभा उपचुनाव में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार मौलाना अब्दुल मुबीन रिजवी का जनसंपर्क अभियान जोर पर। दोस्तों बिहार न्यूज में स्वागत है, मैं नवेद आलम। फटाफट अंदाज में बिहार की टॉप खबरें आपको दिखा रहे हैं। उससे पहले आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें या हमें फेसबुक पेज में देख रहे हैं तो फेसबुक को फॉलो और शेयर करें ताकि आपको हर रोज इसी तरह से फटाफट अंदाज में पूरे बिहार की खबरें इसी चैनल पर मिले। चले दोस्तों स्टार्ट करेंगे आज की फटाफट अंदाज में बिहार की खबरें। बिहार में बाढ़ का कहर, नेपाल के कोसी डैम में छप्पन गेट खुले, 120 गांवों में घुसा पानी। सीतामढ़ी में बाढ़ जैसे हालात, बेतिया में गंडक नदी में कटाव, 18 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। बिहार में जाति गणना को लेकर नफरत से देख रही है केंद्र सरकार, बीजेपी पर बरसे लालू प्रसाद यादव, कहा बजट की राशि ऐसे दे रहे हैं जैसे खैरात। बिहार के बांका में आरएलडी पार्टी के कार्यकर्ता सम्मेलन में पहुंचे उपेंद्र कुशवाहा। नीतीश कुमार पर कसा तंज, कहा नीतीश ने जदयू को लालू के यहां रखी गिरवी, 2005 से पहले वाली हालात। बिहार के मुजफ्फरपुर में डॉक्टर की कार में लगी आग, अस्पताल से घर लौटने के दौरान हुआ हादसा। दमकल की गाड़ी से आग पर पाया काबू, मामला जिले के सदर थाना क्षेत्र का। बिहार के रक्सौल में दो दिन के लिए इंटरनेट बंद, महावीर झंडा जुलूस के दौरान हुआ था बवाल, भड़काऊ पोस्ट डालने वालों पर होगी कार्रवाई। नागपंचमी के दिन हुआ था दो पक्षों के बीच झड़प। बिहार के पटना में लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी का महामंथन, 38 जिलों के जिला अध्यक्ष सम्राट चौधरी का संदेश, केंद्र सरकार की उपलब्धियों को ग्राउंड लेवल तक पहुंचाने का प्रयास। बिहार के औरंगाबाद में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की पत्नी का हाई वोल्टेज ड्रामा, ऑफिस में घुसकर की पति की पिटाई, दूसरी महिला के साथ अवैध संबंध का लगाया पति पर आरोप। बिहार के जमुई में बीईओ को दौरा दौरा कर पीटा, ग्रामीणों ने पाँच दिन से स्कूल में लगा रखा था ताला, समाधान के लिए पहुंचे पदाधिकारी पर हमला, मामला नवीन प्राथमिक विद्यालय दुमकवा का। बिहार के बेतिया में टीचर और प्रिंसिपल के बीच चले लाठी और डंडे, बारह छात्र घायल। बेतिया के स्कूल में 24 घंटे तक हंगामा, टीचर को गिरफ्तारी की मांग। मामला मझौलिया प्रखंड क्षेत्र के उत्क्रमित मध्य विद्यालय बरवा का। बिहार के समस्तीपुर कोर्ट परिसर में फायरिंग, दो कैदियों को लगी गोली, पेशी के लिए लाए गए थे कोर्ट, गोलीबारी करने के बाद तीन बदमाश फरार, पुलिस कर रही है मामले की सभी बिंदुओं की जांच।
बिहार के पूर्णिया में इंडियन गैस एजेंसी के दो सौ उनसठ सिलेंडर की चोरी, छह लाख का गैस सिलेंडर ले गए चोर। पिकअप वैन से चोरी की घटना को दिया अंजाम, मामला सीसीटीवी कैमरा में हुआ कैद। घटना मरंगा थाना क्षेत्र के गंगोली वार्ड नंबर पाँच का। बिहार के शेखपुरा सदर अस्पताल का राज्य दलित आयोग अरुण मांझी ने किया निरीक्षण। निरीक्षण से वहीं मचा हड़कंप, वहीं बंद पड़े अल्ट्रासाउंड को चालू करने के लिए दिया आश्वासन। बिहार के किशनगंज ठाकुरगंज की बेटी जूही रानी बनी ऑडिट ऑफिसर। बीपीएससी परीक्षा में लाया दो सौ स्थान, शादी के बाद की लक्ष्य हासिल। बिहार के अररिया में बम विस्फोट के बाद लोगों में दहशत। कटहरा नहर के पास लावारिस झोला टच करने के दौरान फटा था बम, 24 घंटे बाद भी पड़ा है अवशिष्ट, दो मजदूर हुए घायल। बिहार के पूर्णिया में सुमन को भोजपुरी फिल्म में गाने का मिला ऑफर। के नगर प्रखंड के गणेशपुर नया टोला में खुशी का माहौल। गरीबी आरे आई तो शादी और पार्टी में गाए गाना। कोरोना वायरस उड़ीसा रेल हादसे पर भोजपुरी गाना कर चर्चा में आए सुमन। बिहार के मोतिहारी में आपराधिक घटनाओं को लेकर निकाला मशाल जुलूस। मोतिहारी में जन अधिकार पार्टी ने 27 अगस्त को शहर बंद रखने का किया आह्वान। बिहार के जहानाबाद में शमशान की जमीन पर शेड निर्माण का विरोध। ग्रामीण और बीडीओ में नोकझोंक, लोगों ने कहा शेड बनेगा तो अंतिम संस्कार कहाँ करेंगे। मामला घोसी प्रखंड के शाहपुर पंचायत के ठाकुर स्थान का। बिहार में जमीन पर कांग्रेस कहीं नहीं दिखती, प्रशांत किशोर का कांग्रेस पर तंज, बोले मैं ग्यारह महीने से पदयात्रा कर रहा हूं, लेकिन न कांग्रेस दिखी न उनका झंडा दिखा। बिहार के सुपौल में पंद्रह दिन के भीतर दूसरी बार आई बाढ़। बैराज के छप्पन फाटक खोले गए, राहत बचाव कार्य में जुटा प्रशासन। बिहार के गोपालगंज में बढ़ रहे हैं डिप्रेशन के मरीज, 40 प्रतिशत महिला है शामिल, 25 प्रतिशत लोग आते हैं अस्पताल। डॉक्टर ने बताया तनाव से छुटकारा पाने का सटीक तरीका। बिहार के पटना नीलेश मुखिया के परिजनों से मिलने पहुंचे चिराग पासवान, राज्य सरकार पर जमकर साधा निशाना, कहा खुलेआम घूम रहे हैं आरोपी। बिहार के पटना में दो दिवसीय फर्टिलिटी संरक्षण नेशनल कॉन्फ्रेंस का आयोजन, 300 से अधिक डॉक्टर ले रहे हैं भाग। कैंसर ट्रीटमेंट के बाद भी लोग बन सकेंगे मां बाप। बिहार के एनआईटी पटना में एआई के भविष्य पर ट्रेनिंग, एक सौ पचास रुपये देकर करा सकते हैं रजिस्ट्रेशन, 4 से 9 सितंबर तक चलेगा प्रोग्राम। बिहार में शिक्षक भर्ती परीक्षा का तीसरा अंतिम दिन, पटना में 38 परीक्षा केंद्रों पर हो रही परीक्षा। देश की सबसे बड़ी एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ शिक्षक भर्ती परीक्षा का अंतिम दिन। बिहार के अररिया में दुष्कर्म के आरोपी को 20 साल का कारावास, व्यवहार न्यायालय ने सुनाया फैसला, पचास हजार लगाया जुर्माना। मामला अररिया प्रखंड के एक गांव में एक चार वर्षीय बच्ची के साथ पाँच साल पहले हुआ था दुष्कर्म।